श्री कृष्ण कर्ण को समझाने की कोशिश करते हैं कि इस युद्ध में विजय किसी की भी हो, पर कोई पक्ष सुखी नहीं रहेगा, लेकिन अगर वह कौरवों का पक्ष छोड़ देंगे तो युद्ध पक्का समाप्त हो जाएगा, युद्ध होगा ही नहीं और दोनों पक्ष खुशी खुशी रह सकेंगे। यदि वह धर्म का पक्ष ले लेंगे तो युद्ध की नौबत ही नहीं आएगी। हालांकि कर्ण तब भी कहते हैं कि वह दुर्योधन के खिलाफ नहीं जा सकते। दुर्योधन ने सबके खिलाफ जाकर उनका पक्ष लिया था, तो अब कर्ण दुर्योधन का पक्ष नहीं छोड़ सकते। श्री कृष्णा उन्हें कहते हैं कि यदि वह अपना पक्ष छोड़ देंगे तो उन्हें न सिर्फ युद्ध को रोकने का श्रेय मिलेगा, बल्कि कई अपने भी मिलेंगे। इस बात को कर्ण पूर्णतया समझ नहीं पाए और उन्होंने श्री कृष्ण से इसकी पूरी स्पष्ट व्याख्या करने को कहा। तब श्री कृष्ण ने उन्हें बताया कि आप स्वयं हमारे पक्ष से ही हैं, आप तो जन्म से ही हमारे पक्षधर हैं, आप तो हमारे परिवार के सदस्य हैं, आपको तो ये खुद से ही समझ में आ गया होगा कि आप जैसा श्रेष्ठ और वीर योद्धा केवल एक क्षत्रिय धर्म का योद्धा ही हो सकता है। यदि आपको ये ज्ञात नहीं है तो मुझे आज इस क्षण आपको ये सब बताना ही होगा। कर्ण, आप कोई साधारण मनुष्य नहीं है, आप वीरों में वीर महावीर कुल में जन्मे हैं। आप ज्येष्ठ पांडव पुत्र हैं। आप माता कुंती के विवाह से पूर्व जन्म ले चुके थे, तो आप नियम अनुसार पांचों पांडवों के ज्येष्ठ भ्राता है और रिश्ते में मेरे बड़े भाई हैं। मैं आपका अनुज हूँ कर्ण, मैं आपका अनुज हूँ। कृपया अपने इस अनुज की बात को स्वीकार करें। आपके साथ जो भी हुआ है वह नियति नहीं थी, आपके साथ अन्याय हुआ है, किंतु इस वक्त आपका ही पक्ष रह गया है जो इस युद्ध को रोक सकता है। कृपया करके हमारे पक्ष में आकर युद्ध करें, और वैसे अगर आप हमारे पक्ष में आ जाते हैं तो युद्ध ही नहीं होगा। आप हमारे पक्ष में आ जाए, आप हमारे अपने हैं, हमारे पक्ष में आएंगे तो हम सब आपका पूरे दिल से स्वागत करेंगे। आप स्वयं इस नए हस्तिनापुर और इंद्रप्रस्थ के नरेश होंगे। मेरी बात समझिए कर्ण, आपके हर अपमान का बदला देने को मैं तैयार हूँ। अगर आपको ऐसे ही वीडियोस देखना पसंद है तो आप हमारी इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं। नीचे कमेंट में कमेंट करके बताएं कि आपको हमारा काम कैसा लगा। हम आपके कमेंट का रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करेंगे। शेयर करें इस वीडियो को अपने उन दोस्तों और परिवार के लोगों के साथ जिन्हें ये बात पहले से नहीं पता थी। अगर आपको ऐसी ही वीडियोस देखना पसंद है तो आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि हम आपके लिए ऐसी ही और वीडियोस को लाते रहेंगे। हम अगली वीडियो लेकर जल्द ही लौटेंगे। आखिर में हमारी इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। हम आपसे जल्दी ही मिलेंगे।